Noida सेक्टर इकसठ में shoporixmall के निर्वाणा स्पा एंड सैलून में पुलिस की टीम ने छापा मारकर वहाँ चल रहे देह व्यापार का खुलासा किया। पुलिस ने मौके से स्पा सेंटर के दो संचालकों गुफरान खान और अखिलेश और सात ग्राहकों को गिरफ्तार किया। साथ ही वहाँ काम करने वाली चौदह लड़कियों को भी हिरासत में लिया और पुलिस गिरफ्तार किए गए सभी आरोपियों से पूछताछ में जुट गई है। मौके का जायजा लिया मेरे सहयोगी अनमोल कुमार ने।
और मॉल्स में देह व्यापार का धंधा थमने का नाम नहीं ले रहा है। दरअसल स्पा सेंटर की आड़ में जो संचालक हैं वो देह व्यापार का धंधा करा रहे हैं। लगातार नोएडा में ऐसी शिकायतें पुलिस को मिल रही थी, जिसके बाद नोएडा के सेक्टर इकसठ में shoporixmall में पुलिस ने छापेमारी की। जब पुलिस वहां पर पहुंची तो फर्स्ट फ्लोर पर जो स्पा सेंटर चलाया जा रहा था, जो कि निर्वाणा नाम से चल रहा था, ऐसे में पुलिस को वहां पर से काफ़ी आपत्तिजनक चीज़ें बरामद हुई। इसके साथ ही चौदह लड़कियों को भी यहाँ से हिरासत में लिया गया है। आ, अगर बात करी जाए यहाँ पर जो चला रहे थे संचालक थे, उन लोगों को भी दो संचालकों को गिरफ्तार किया गया है और सात ग्राहकों को मौके से पुलिस ने गिरफ्तार किया। आ, बड़ी बड़ा मामला है। आ, इसको देखते हुए पुलिस ने लोकल पुलिस को जानकारी नहीं दी थी, आ, क्योंकि जब भी पुलिस छापेमारी करती है तो ऐसे में आशंका यही रहती है कि लोकल जो पुलिस होती है उसकी मिली जुली भगत से ही आ, ये पूरा कालो कारोबार चलता है। ऐसे में जब पुलिस के अधिकारी मौके पर से पहुंचे और छापेमारी की गई तो मौके पर से ही नशीली दवाइयों को बरामद किया गया और काफ़ी आपत्तिजनक चीज़ों को भी बरामद किया गया। लगातार अगर नोएडा की बात की जाए तो नोएडा में ऐसे मामले बढ़ते जा रहे हैं। आ, बीते कुछ महीने पहले ही आ, एक छापेमारी की गई थी, वेब बॉल में जो छापेमारी हुई थी वहां पर भी ऐसा ही देह व्यापार का धंधा चल रहा था। इसके साथ ही सेक्टर बारह में भी आ, बीते महीने ही छापेमारी की थी, वहां पर से भी देह व्यापार का खुलासा हुआ था। तो लगातार नोएडा में छापेमारी जारी है और पुलिस लगातार इस मामले में भी जांच कर रही है, कहीं लोकल पुलिस की इसमें मिली जुली भगत तो नहीं है, आ, उसकी देखरेख में ये पूरा धंधा तो नहीं चल रहा था। इसी के चलते आ, लोकल पुलिस को इसकी जानकारी नहीं दी गई थी और नोएडा के एसीपी यहाँ पर मौके पर पहुंचे। इसके साथ ही अधिकारी बड़ी संख्या में पहुंचे और जिसके बाद छापेमारी कर चौदह लड़कियों को गिरफ्तार कर हिरासत में लिया गया है। इसके साथ ही जो संचालक हैं गुफरान और अखिलेश, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं सात जो यहाँ पर ग्राहक थे उनको भी गिरफ्तार किया गया है। पुलिस लगातार कार्यवाही कर रही है और लगातार संचालकों से भी पूछताछ जारी है। कैमरा राहुल पुजारी के साथ अनमोल कुमार, टोटल न्यूज, नोएडा।